Welcome to my channel SK knowledge class. दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा belan ka aayatan ज्ञात करने। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा के ऑल कर लीजिए। दोस्तों अगर आज इस वीडियो को आप पूरा देख लेते हैं तो हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी लेता हूँ belan ka aayatan आराम से आप निकालना सीख जाएंगे और किसी भी सवाल को हल कर पाएंगे। देखिए दोस्तों, सवाल कर रहा है किसी बेलन के आधार का व्यास बयालीस cm तथा ऊंचाई दस cm है तो इसका आयतन निकाले। देखिए जब भी आपको कहे आयतन निकाले तो उसमें आपको व्यास या त्रिज्या दिया रहेगा, ऊंचाई भी दिया रहेगा। ठीक, अब थोड़ा आपको समझना है, बेलन का जो ऊंचाई दिया है दोस्तों, यह आपका ऊंचाई हो गया, इसे एच से सूचित करते हैं। एच बराबर कितना हो गया आपका दस cm। ठीक, उसके बाद दोस्तों कह रहा है कि आ, बेलन के आधार का व्यास, आधार जो हुआ यह आपका आधार हुआ, या ऊपर भी ले सकते हैं। बेलन कैसा होता है, जैसे ड्रम होता है ना, ड्रम, उसी को बेलन कहते हैं। तो उसके ऊपर में जो देखिएगा ढक्कन रहता है वह वृत्त टाइप का रहता है, तो उसी को आधार कहा जाता है। आधार का व्यास दिया है, व्यास का मतलब हुआ यहाँ से लेकर यहाँ तक हमें दिया है व्यास। व्यास को डी से सूचित करते हैं। व्यास बराबर कितना दिया है दोस्तों, बयालीस cm। ठीक, बयालीस cm। याद रखिएगा जब भी आपको आयतन निकालना है तो आपको ऊंचाई और त्रिज्या मालूम होना चाहिए। तो त्रिज्या आपको यहाँ से निकाल लेना है। अब थोड़ा आपको समझना है पॉइंट को। देखिए यहाँ से यहाँ तक जो होता है त्रिज्या होता है, फिर यहाँ से यहाँ तक जो होता है त्रिज्या होता है, यानी कि एगो त्रिज्या ई, एगो त्रिज्या ई, ई हो गया दो गो त्रिज्या। दोनों त्रिज्या को अगर एक साथ जोड़ेंगे तो वह आपका व्यास हो जाएगा, यानी कि डी हो जाएगा। जब हमें आर मालूम करना है, आर यानी कि त्रिज्या, त्रिज्या जिसे कहते हैं, त्रिज्या आर बराबर निकालना हो तभी देखिए एगो त्रिज्या यहाँ से यहाँ, एगो त्रिज्या यहाँ से यहाँ, तो इसमें दो गो त्रिज्या हो गया व्यास में, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक पूरा को हम लोग व्यास कहते हैं। तो त्रिज्या आधा निकालना होता है तो आधा में क्या करेंगे, डी में दो से भाग दे देंगे, यही त्रिज्या निकल जाएगा। याद रखिएगा इस पॉइंट को, ठीक ना। व्यास अगर दिया रहे त्रिज्या निकालना है तो आधा कर देना है व्यास को, अगर त्रिज्या दिया है तब तो आसान तरीका से आप आयतन निकाल सकते हैं, ठीक ना। दोस्तों कंफ्यूजन आपका दूर हो गया होगा। एक बात और, एक सूत्र याद रखिएगा, डी बराबर होता है टू आर, टू आर यानी कि दोस्तों डी किसको, व्यास को कहते हैं, तो व्यास बराबर दो गुना त्रिज्या, त्रिज्या को आर से सूचित करते हैं, ठीक। और जब हमें आर बराबर निकालना हो तो डी बाय टू लिख सकते हैं। तो वही दोस्तों यहाँ हमें क्या दिया है, बेलन, belan ka व्यास, व्यास यानी कि डी दिया है, डी कितना दिया है दोस्तों, डी आपका दिया है बयालीस सी एम, डी बराबर बयालीस सी एम। तो हमें पहले निकालना है त्रिज्या, क्योंकि त्रिज्या निकलेगा तभी आयतन निकलेगा। त्रिज्या यानी कि आर बराबर क्या करेंगे, सूत्र क्या होता है डी बाय टू, अभी तुरंत यहाँ लिखे आर बराबर डी बाय टू, तो डी आपका कितना है बयालीस है, तो बयालीस में दो से भाग देंगे तो कितना निकल जाएगा इक्कीस सी एम, आपका त्रिज्या निकल गया इक्कीस सी एम, ठीक है ना, दो से कटाएंगे तो। और दोस्तों ऊंचाई हमें दिया है, ऊंचाई, ऊंचाई यानी कि एच बराबर कितना दिया है ऊंचाई यहाँ दस सी एम, दस सी एम। अब निकाल देंगे belan ka aayatan, लिखेंगे दोस्तों बेलन, belan ka aayatan, आयतन बराबर सूत्र होता है दोस्तों पा आर स्क्वायर एच, ठीक ना। देखिए सूत्र में आर आया ना, यानी कि त्रिज्या आया, तो इसलिए दोस्तों त्रिज्या आपको निकालना ही होगा अगर व्यास दिया है तो। अगर त्रिज्या दिया है सवाल में तब आपको कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट त्रिज्या लिखना है, सूत्र पे बैठा देना है, ठीक। अब देखिए दोस्तों पाई का मान होता है बाईस बटे सात गुना आर स्क्वायर, आर, आर क्या है, यहाँ है आर, आर क्या है इक्कीस, इक्कीस याद ध्यान दीजिएगा आर स्क्वायर है यानी कि इस इक्कीस दो बार है, स्क्वायर का मतलब होता है हम दो बार लिख सकते हैं किसी भी चीज़ को, किसी भी चीज़ पे अगर स्क्वायर है, थोड़ा समझ लीजिए कि जैसे कि आर पे स्क्वायर है तो इसे आर गुना आर लिख सकते हैं, ठीक ना। तो वही दोस्तों, तो दो बार त्रिज्या लिख दिए गुना एच, एच आपका कितना है दस है, ठीक। जो कटेगा उसे कटा देना है, बाकी सबको गुना कर देना है, जैसे सात तिया इक्कीस, ठीक, बाकी गुना कीजिए, देखिए तीन दूनी छः, तीन दूनी छः गुना इक्कीस गुना दस करेंगे तो दो सौ दस हो जाएगा, ठीक। अब टोटल को आपको गुना कर देना है, टोटल को जब गुना करेंगे तो दोस्तों ये पूरा आपका आ जाएगा तेरह हजार आठ सौ साठ सी एम क्यूब। आयतन जब भी निकलता है क्यूब में निकलता है या हिंदी में घन सेंटीमीटर लिख सकते हैं, ठीक ना। याद रखिएगा आयतन जब भी निकलता है क्यूब में निकलता है। तो दोस्तों यह आपका आंसर हो गया। इस प्रकार आपको सवाल बनाना है। कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं दोस्तों। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा के ऑल कर लीजिए। याद रखिएगा अगर आपको आधार का त्रिज्या दिया है तो आपको व्यास निकालना नहीं है, सिर्फ त्रिज्या लिख के ऊंचाई लिख के सवाल को हल कर देना है। जब व्यास रहेगा तब आपको त्रिज्या निकालना है, ठीक। बाकी दोस्तों आ, इसी प्रकार आपको बनाना एक बार प्रैक्टिस कर लीजिएगा।